है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। साथियों यूपी ट्रिपल एस सी lekhpal भर्ती और अन्य भर्ती परीक्षाओं की जानकारी मैं आपको एकदम सटीक और छोटे से वीडियो में दूंगा। देखो साथियों, जो यूपी lekhpal भर्ती चल रही है हमारी, और आपको मालूम ही है अब जो कोर्ट केस लखनऊ में और इलाहाबाद बेंच में चल रहे हैं वो पंद्रह और सोलह फरवरी को सुनवाई होनी है दोनों की, ठीक है। एक की पंद्रह को होनी है, एक की सोलह को होनी है। अब देखो साथियों, बिल्कुल एकदम मोटा मोटा अनुमान समझ लो आप, अगर ये कोर्ट केस पंद्रह और सोलह को भी ख़त्म हो जाते हैं तब भी फरवरी महीने में आपके lekhpal भर्ती परिणाम जारी नहीं होगा, ठीक है। थोड़ा समय लगता है भाई, सीधी बात है। तो ये फरवरी में जाने अब, अब लाभ जारी नहीं होगा। अब यह परिणाम जो है lekhpal भर्ती का अभी मार्च में आने की संभावना है, ठीक है साथियों। जब मैं कह रहा हूँ कि जब ये परिणाम तुम्हारे जो कोर्ट केस चल रहे हैं पंद्रह और सोलह को समाप्त हो जाता है दोनों ही, तब ये मार्च में आएगा, ठीक है साथियों। अब फरवरी में आने का कोई चांस नहीं है क्योंकि आ ही नहीं सकता। पंद्रह सोलह के बाद फरवरी में बचेंगे कितने, तेरह दिन, अट्ठाईस की फरवरी होती है, तो आने का ही नहीं है। तो पहली बात ये समझ लेना चाहिए आपको कि फरवरी में अब परिणाम जारी नहीं होगा, मार्च में आ सकता है परिणाम आपका। दूसरा, lekhpal भर्ती परीक्षा जो नई भर्ती है, जो पैंतालीस सौ पद खाली हैं आठ हज़ार पचासी पद के बाद, तो अब ये जो नई भर्ती परीक्षा आनी है, नोटिफिकेशन आना है, कब तक आ सकता है साथियों, इसके बारे में बताऊंगा आपको। दूसरा, क्या ये इस साल आ सकता है? हाँ, इस साल परिणाम ये तुम्हारा नोटिफिकेशन आ सकता है, लेकिन इस साल परीक्षा हो जाए ये कोई गारंटी नहीं है। जैसे आप देखते हो यूपी ट्रिपल एस सी की स्पीड कितनी ज़्यादा है, ये नोटिफिकेशन क्यों डालेगी, मतलब यूपी ट्रिपल एस सी डालेगी इसलिए कि दो हज़ार चौबीस में इलेक्शन है, इसलिए आएगा ये, और इसमें भर्ती खाली है इसलिए आएगा, ठीक है। और ये इस बार आ जाएगा, लास्ट तक दिसंबर तक आपको देखने को मिल सकता है पीईटी दो हज़ार बाईस से, ठीक है साथियों। तो पैंतालीस सौ, उससे पहले जब तक ये फाइनल नहीं होगा आठ हज़ार पिचासी का मामला, तब तक नई नोटिफिकेशन नहीं आएगी, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं। अब देखो, यूपी ट्रिपल एस सी ने कल ही देर रात को दो नोटिस जारी कर दिए थे, कनिष्ठ सहायक जो lipik है और एक van daroga के लिए, उसका वैकेंसी के बारे में दिया और सिलेबस के बारे में सारा कुछ दे दिया है। तो आपकी दोनों ही परीक्षाएं अब ये मार्च में होंगी, ठीक है साथियों। और शायद एक ही दिन हो जाए परीक्षा तो ये कोई अतिशयोक्ति नहीं है। बारह मार्च को परीक्षा की डेट डाली गई है, तो बारह मार्च को हो सकती हैं दोनों ही परीक्षाएं, ठीक है, सुबह और शाम की मीटिंग में, क्योंकि छात्र बहुत ज़्यादा नहीं होंगे तो आराम से परीक्षा कंडक्ट करवा सकता है यूपीएससी। तो ये दोनों ही परीक्षाओं के जो सिलेबस हैं, अब देखो इसमें थोड़ा सा बदलाव आपने नोटिफिकेशन पढ़ लिया होगा, देख लिया होगा। तो जो थोड़ा सा बदलाव क्या किया गया, पिछली पहले हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग मांगता था, इस बार केवल और केवल हिंदी की टाइपिंग मांगी गई है कनिष्ठ सहायक में, ठीक है साथियों। तो इसमें थोड़ा सा बदलाव किया गया है। आपको अगर तैयारी कर रहे हो तो अच्छे से तैयारी कर लो और तभी आपका ये हिंदी की टाइपिंग क्वालिफाई हो पाएगी, ठीक है। परीक्षा से ज़्यादा होती है टाइपिंग, तो टाइपिंग नहीं करोगे तो फार हो जाओगे वैसे भी। और इसमें जो van daroga वाला है सिस्टम, इसमें साथियों कट ऑफ जो पीटी की है वो कम जाएगी। रीज़न क्या है इसका, तो कुछ स्पेशल कैटेगरी सबको, सबके लिए अप्लाई, सबने अप्लाई नहीं किया है इसमें, और सबने अप्लाई भी किया होगा तब भी उनका फॉर्म कंसिडर नहीं किया जाएगा, क्योंकि कुछ स्पेशल कैटेगरी मांग रखी है इसमें van daroga में, ठीक है साथियों। तो आपकी कट ऑफ इसमें कम जाएगी van daroga में।
और एक दो दिन में, दो चार दिन में इसकी कट ऑफ जारी भी कर दी जाएगी, क्योंकि पेपर बहुत जल्द है इसका। अब बात करते हैं साथियों, जो नई भर्ती हमारी वीडियो की भर्ती नहीं है, तो 2021 के थ्रू एक भर्ती आपकी आनी है वीडियो की, जो 2100 पदों पे होगी और पैट 2022 के थ्रू होगी। ठीक है साथियों, ये अध्याचन यूपी ट्रिपल एस सी आ चुका है, पहले से ही पड़ा हुआ है। तो यूपी ट्रिपल एस सी के पास 2000 पैट 2022 के थ्रू ये नोटिफिकेशन देगी। कौन सा? 2100 पदों पे बीडीओ भर्ती, विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर। ठीक है, विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर। अब देखो साथियों, आपको मालूम है 1980 पदों पर, लगभग इतने पदों पर ये पहले का जो वीडियो एग्जाम था वो रद्द करवा दिया गया था, दोबारा से Re-Exam होना है। अब Re-Exam की डेट कब तक है, बच्चे सबसे ज़्यादा परेशान इस एग्जाम के लिए हैं। तो साथियों मैं क्लियर बता दूं आपको, ये Re-Exam आपका मई में हो जाएगा, क्योंकि अभी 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 तुम्हारा यूपी सरकार का, तो साथियों जो यूपी सरकार है उसका बजट पेश होने वाला है और ये एग्ज़ाम ना होने का सबसे बड़ा कारण था बजट। तो बजट पेश होने वाला है, उसी के बाद ये एग्ज़ाम आपका कंडक्ट करवा लिया जाएगा। और अप्रैल से, मई से पहले भी हो सकता है कि अप्रैल में हो जाए, लेकिन मैं एक डेडलाइन दे रहा हूँ आपको। जो ये डेडलाइन ये है कि आपका जो एग्ज़ाम है वीडियो Re-Exam, वो आपका मई तक कंडक्ट हो जाएगा। ठीक है साथियों, इसी के साथ मुख्य सेविका का एग्जाम लगा हुआ वो भी कंडक्ट हो जाएगा। ठीक है साथियों, तो एक स्पष्ट बात समझ में आ गई आपको कि जो lekhpal भर्ती परिणाम है वो मार्च में जारी हो सकता है और आप सभी लोगों को तेरह फरवरी को लखनऊ पिकअप भवन अवश्य पहुंचना है। ठीक है साथियों, अपना पूरा शासन प्रशासन को जोर दिखाना है कि भैया रिजल्ट दो, ठीक है, जिससे ये कोर्ट केस समाप्त हो और आपका रिजल्ट आए। ठीक है साथियों, सारी इन्फॉर्मेशन मैंने एक छोटे से वीडियो में कंपाइल की है और साथियों चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ठीक है साथियों, धन्यवाद।